Hello Guys, Welcome to SBS Channel इस वीडियो में हम बात करेंगे SM के guest paper की लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं कि आपको मेरे चैनल को use कैसे करना है मैंने एक वीडियो लाइफ चैट की थी, student के साथ मैंने उसमें बताया था कि presentation कैसे करनी है audit की, account की और क्या करना है, क्या नहीं करना है किस तरह से presentation करनी है, किस तरह से नहीं करनी है do and don'ts बताया थे मैंने उसमें plus अब मैं इस वीडियो में, इस starting में आपको बता रहा हूँ कि SM के या जो भी मैंने guest paper upload की है, account के और audit के, उसको use कैसे करना है सबसे पहले आप मेरा last attempt का guest paper है, जो आप उसको देखो फिर उसके बाद नए आवाला देखो दोनों को आप अगर combine करके देखोगे, तो आपको best results मिलेगा ठेक है, और presentation कैसे करनी है, मैंने सारी tips उस वीडियो में दी हुई है मैंने live chat के नाम से वो वीडियो बनाया था, मैं उसका भी link आपको description box में जबू दूँगा अगर आपको वीडियो पसंद आए यार तो like, like करना इस वीडियो को क्योंकि उससे हमें motivation मिलता है, आपको और अच्छा वीडियो देने में अगर आप नहीं हैं इस channel पे, तो subscribe करें और bell वाला icon ज़रू दबाएं ताकि आपको हमारे हर वीडियो का notification मिले और आप हमसे जुड़े रहे आप हमसे कभी भी कोई भी सवाल पूछ सकते हैं IPCC लेवल में और final लेवल की auditing पर हमने आपको facebook का link, instagram का link और whatsapp का link दिया हुआ है whatsapp का number दिया हुआ है, मैं आपको इस बार फिर से description box में दे दूँगा number आप कभी भी contact कर सकते हो हमें तो चलिए शुरू करते हैं SM का guest paper इस बार strategic change बहुत important है, दूसरा TQM principle इसको तो आप इस बार 5 star दे दो क्योंकि मेरे according ये इस बार paper में जरूर आएगा फिर बहुत time से BCG matrix नहीं आई है इस बार वो matrix आने की बहुत chances है फिर एक question जो कि मैंने अपने last guest paper में भी डाला हुआ है एक बार फिर से मैं वो guest डालना हूँ आप को वीडियो में evaluation of business worth ये भी आप 5 star दे दो बहुत important है इस बार फिर आपने पढ़ा होगा marketing mix ये बहुत important है फोर पीस भी आप पढ़ना एक आपके में होगा types of marketing like enlightened marketing social marketing वो भी इस बार के लिए बहुत important है आपका एक topic है chapter 3 में competition analysis उसमें छोटे छोटे कुछ topic है वो institute कभी कभी घुमा के पूछ लेता है और सीधे सीधे भी पूछता है आप उसको भी पढ़के जरू जाना इस बार और एक retrenchment strategy ओके फ्रेंड्स तो SM के guest paper में बस इतना ही topic जो मेरे according बहुत important है मैं आपको पूरा syllabus नहीं दे सकता हूँ वहना फिर guest paper का मतलब क्या हुआ यह कुछ बहुत important topic है जो कि आपका at least 15 से 20 marks कवर करेंगे और अच्छे benefit के लिए आप last year का guest last time का guest paper भी जरू देखना ओके thank you very much stay connected stay head yeah yeah